इस वीडियो में anti cheating bill से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं पूरी डिटेल्स में कवर किया जाएगा, तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए, स्किप बिल्कुल भी ना करें। तो चलिए जानते हैं कि प्रतियोगी परीक्षाओं में गड़बड़ी और अनियमितताओं से सख्ती से निपटने के लिए लोकसभा में लोक परीक्षा विधेयक 2024 कब पास हुआ? तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, 6 फरवरी 2024 को। चलिए जान लेते हैं कि anti cheating bill यानी कि लोक परीक्षा विधेयक क्या है। केंद्र सरकार ने प्रतियोगी परीक्षाओं में गड़बड़ी और अनियमितताओं से सख्ती से निपटने के लिए कड़े प्रावधान किए हैं। लोकसभा में केंद्रीय कार्मिक राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह जी द्वारा पेश लोक परीक्षा विधेयक 2024 में परीक्षाओं में धोखाधड़ी या किसी भी प्रकार की अनियमितता से सहायता करने की दोषी पाए जाने पर अधिकतम 10 साल की सजा और 1 करोड़ रुपए के भारी जुर्माने का प्रावधान किया गया है। यह विधेयक 6 फरवरी 2024 को लोकसभा की मंजूरी के बाद शुक्रवार को ध्वनि मत से राज्यसभा में पारित हो गया। दोस्तों, यह बिल किसके द्वारा पेश किया गया है? तो जितेंद्र सिंह जी द्वारा। तो इसे भी आप जरूर नोट कर ले। दोस्तों, इस बिल के अंतर्गत कौन-कौन सी परीक्षाओं को नियंत्रित किया जाएगा? तो इस विधेयक के दायरे में यूपीएससी, एसएससी, रेलवे द्वारा आयोजित प्रतियोगी परीक्षाएं, बैंकिंग भर्ती परीक्षाएं और राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी द्वारा आयोजित सभी कंप्यूटर आधारित परीक्षाएं आएंगी। यानी कि यह बिल इन सभी परीक्षाओं पर लागू होगी। इसमें नकल पर रोकथाम के लिए न्यूनतम तीन साल से पाँच साल तक के कारावास और इस तरह के संगठित अपराध में शामिल लोगों को पाँच से दस साल की जेल की सज़ा का प्रावधान है। प्रस्तावित कानून में न्यूनतम एक करोड़ रुपये के जुर्माने का भी प्रावधान है। इस बिल पर राष्ट्रपति की मोहर लगने के बाद लागू होने वाले कानून के तहत सरकारी भर्ती और प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रश्न पत्र लीक और फर्जी वेबसाइट जैसी अनियमितताओं के खिलाफ तीन साल से दस साल की जेल और कम से कम एक करोड़ रुपये के जुर्माने का प्रावधान होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इस बिल में क्या-क्या कहा गया है। चलिए इसे एक एक करके जानते हैं। बिल में paper leak और दूसरे के स्थान पर परीक्षा देने पर कड़ी सजा और जुर्माने का प्रावधान किया गया है। paper leak मामले में दोषी पाए जाने पर 10 साल की सजा और एक करोड़ रुपये जुर्माना लगाया जाएगा। वहीं दूसरे कैंडिडेट के स्थान पर परीक्षा देने के मामले में दोषी पाए जाने पर तीन से पाँच साल की जेल होगी और 10 लाख का जुर्माना भी लगाया जाएगा।
अगर paper leak और नकल के मामले में कोई भी संस्थान शामिल होना पाया गया तो उससे परीक्षा का पूरा खर्च वसूला जाएगा और उसकी संपत्ति भी जब्त की जा सकती है। दोस्तों, यह बिल क्यों लाया गया है? तो वर्ष 2015 से 2023 के बीच paper leak के 14 से ज़्यादा मामले देखे गए हैं कई राज्यों में, जिसके बाद से परीक्षा को रद्द करना पड़ा। और यही paper leak होने की वजह से एक करोड़ पचास लाख से ज़्यादा छात्र प्रभावित हुए हैं। इन सभी कारणों से दोस्तों इस बिल को लाना बहुत ही ज़रूरी हो गया था।